सावधान रहो, उन नन्हों में एक को भी तुच्छ ना समझो। मैं तुमसे कहता हूँ, उनके दूत स्वर्ग में निरंतर मेरे स्वर्गिक पिता के दर्शन करते हैं। संत मत्ती का सुसमाचार अध्याय 18 पद संख्या 10। आज का शुभ संदेश, प्रभु सिय्योन का पुनर्निर्माण करेगा और अपनी संपूर्ण महिमा में प्रकट हो जाएगा। ख्रिस्त में मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, आज माता कलीसिया रक्षक दूतों के पर्व मनाती है। संत जेरोम कहते हैं, मानव आत्मा इतना मूल्यवान है कि जन्म से ही ईश्वर ने हर एक के लिए एक एक रखवाल दूत नियुक्त किया है और उनकी उपस्थिति को हम अपने जीवन की घटनाओं में अनुभव करते हैं। यानी जो रक्षक दूत मेरा है, उनका आज हम पर्व मनाते हैं। हमें आज उनको धन्यवाद देना है। जो रक्षक दूत मेरा प्रतिदिन प्रतिक्षण रक्षा करता है, साथ रहता है, ईश्वर से आशीषों को मेरे तक पहुंचाता है। निर्गमन ग्रंथ में वचन कहता है, मैं एक दूत को तुम्हारे आगे आगे भेजता हूँ। ईश्वर का वचन है प्रिय भाइयों और बहनों, वह रास्ते में तुम्हारी रक्षा करेगा और तुम्हें उस स्थान ले जाएगा जिसे मैंने निश्चित किया है। और उसकी आत्मा के क्या करो? सम्मान करो, उनकी बातों को मानो, उनके विरोध मत जाओ। यदि तुम्हारा अपराध नहीं क्षमा करेगा, क्योंकि उसे मेरी ओर से अधिकार मिला है। यानी ईश्वर यहां चाहते हैं कि हमें अपने स्वर्ग रक्षक दूत के विरुद्ध नहीं जाना है। निर्गमन ग्रंथ में हम पाते हैं अध्याय 23 पद संख्या 20 और 21 में। प्रिय विश्वासियों, क्या मैं दैनिक जीवन में उस रक्षक दूत की याद करता हूं, उसको अनुभव करता हूं?
नन्हे बच्चे कितने पवित्र हैं, निष्कपट हैं। इसलिए आज का सुसमाचार में प्रभु कहते हैं, दूत स्वर्ग में निरंतर अपने स्वर्ग पिता का दर्शन करते हैं और उनकी रक्षा करते हैं। सावधान रहो कहते हैं। विश्वासियों, जब मेरे जीवन में प्रभु ने मुझे रक्षक दूत दिया है, क्या बाधाएं मुझे मिलती हैं तो उनको अनुभव करने में क्या रोकता है? मेरा निस्वार्थ, मेरा घमंड, मैं अपने आप को बड़ा समझता हूं, ईश्वर की कृपाओं को मैं रोक देता हूं। पहले पाठ में नबी ज़करिया ग्रंथ वचन कहता है, मैं उन्हें वापस ले जाऊंगा और वे यरूशलेम में निवास करेंगे। वे निष्ठा और न्याय से मेरी प्रजा होंगे और उन मैं उनका ईश्वर होऊंगा। विश्वासियों, यदि हम उन रक्षक दूतों को याद नहीं करते, उनके सम्मान नहीं करते, प्रभु वह हमसे ले जाएंगे। आज कृपा, प्रार्थना, विश्वास करें, प्रभु जो रक्षक दूत आपने मुझे दिया है उस पर मैं विश्वास करूंगा, उनकी मानूंगा, क्योंकि वे आपसे प्रदत्त मेरे लिए वरदान है। आमीन।